Hello to my beautiful people, welcome back to my channel and मैं हूं आपकी दोस्त दीपा। दोस्तों, मैं आज आपके लिए लाई हूं एक बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा आपके एक्ने के लिए, आपके pimples के लिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होने वाला है और आपको इसका रिजल्ट केवल दो चार दिन में ही दिखने वाला है। दोस्तों, ये मैंने लिया है नीम की और तुलसी की पत्तियां, पाँच पाँच के हिसाब से आप ले सकते हैं। मैंने एक दो ज़्यादा इधर उधर ले ली होगी, इसमें पत्तियों को गिनने की कोई ज़रूरत नहीं है, पाँच पाँच के हिसाब से आप ले सकते हैं। इन पत्तियों को हम अब अच्छी तरह से धोकर और इसे कूट लेंगे। दोस्तों, मैंने पहले ही धो लिया था और अब हम इसे कूटना शुरू करेंगे, जिससे इसका सारा रंग, इसकी जो सारी गुणवत्ता है वो निकल जाएगी और फिर हम इसका यूज़ करेंगे अपनी एक्ने के लिए और अपनी pimples के लिए, जो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी बनने वाली है। दोस्तों, ये बहुत जल्दी असर आपको दिखाएगी। तो इस तरह से हमने इसे कूट लिया है। दोस्तों, इसे बहुत अच्छी तरह से कूट लेना है, बिल्कुल महीन ना भी हो तो भी चलेगा। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप चाहे तो मिक्सर ग्राइंडर में भी इसे पीस सकते हैं, लेकिन मैंने इसे अच्छी तरह से कूट लिया है और कूट कर मैं केवल एक दिन या दो दिन के लिए ही बनाऊंगी, इसे ज़्यादा दिन तक बनाकर रखने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, इसको आप रोज़ बना सकते हैं या फिर दो दिन के लिए आप इसे बना सकते हैं। तो इस तरह से मैंने नीम की पत्ती और तुलसी की पत्ती को कूट लिया है और इसे अब हम कटोरी में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इस तरह से हमने सारी नीम और तुलसी की पत्तियों को ट्रांसफ़र कर लिया है और इसमें अब हमें चाहिए गुलाब जल। दोस्तों, आपको पता ही है कि नीम और तुलसी कितनी इफ़ेक्टिव है आपकी त्वचा के लिए, आपकी एक्ने के लिए। और इन दोनों चीज़ों के साथ अगर हम रोज़ वाटर का इस्तेमाल करते हैं तो ये और भी इफ़ेक्टिव तरीका बन जाता है, एक बहुत इफ़ेक्टिव रेमेडी बन जाती है आपकी स्किन के लिए, आपके daag dhabbe, आपके pimples, एक्ने के लिए। दोस्तों, अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे दोस्तों, जिससे पत्तियों का रंग गुलाब जल में आ जाएगा और ये एक बहुत अच्छा टोनर की तरह आपके लिए काम करेगा। तो ये मैंने केवल दो बार के लिए टोनर बनाया है। इस तरह से आप एक टोनर का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले एक और रेमेडी है जो आपको आगे मैं दिखाऊंगी और उसके बाद इस टोनर का आपको उपयोग करना है। दोस्तों, अब हमने जिसमें इन पत्तियों को कूटा था उससे भी पत्तियों के रंग को निकाल लेना है। उसके लिए हम रोज़ वाटर उसमें थोड़ा सा डालेंगे और इसको मिक्स करके उस कटोरी में डाल देंगे। देखिए, आपने रंग देख लिया होगा। अब इसे हम डाल देंगे इसमें और उसके बाद हम इसे छान कर रख लेंगे, जो हमारे टोनर की तरह काम करेगा। दोस्तों, ये बहुत ही इफ़ेक्टिव तरीका है दोस्तों आपके pimples को ठीक करने के लिए। तो ये हमारा टोनर इफ़ेक्टिव टोनर बनकर तैयार हो चुका है। इससे पहले हमें एक और रेमेडी करनी है जिससे आपके pimples आपको सूखते हुए समझ में आएंगे। दोस्तों ये हमने लिया है कपूर और कपूर को हमें कुटनी में थोड़ा सा एक ही कूट लेना है। इससे हमें इसका पाउडर मिल जाएगा और इस पाउडर का इस्तेमाल हम अपने pimples को ठीक करने के लिए करने वाले हैं। दोस्तों कपूर में कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो आपके pimples को सुखाने में, उसको ठंडक पहुंचाने में बहुत ज़्यादा फायदेमंद है और ये आपके pimples को ठीक करने के लिए भी उपयोग में लाया जाता है। दोस्तों ये वही कपूर है जो आप पूजा में यूज़ करते हैं। तो इसका पाउडर हमने तैयार कर लिया है और इस पाउडर का इस्तेमाल हम करेंगे किसी भी पेस्ट के साथ। दोस्तों पेस्ट वही जिससे आप अपना दांत साफ करते हैं। दोस्तों इसके लिए मैंने लिया है दंत कांति पेस्ट। ये बहुत अच्छा है, इसमें कई जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया गया है जो आपकी pimples को भी ठीक करता है। इसके अलावा आप कोलगेट भी ले सकते हैं, इसमें किसी भी रंग का इस्तेमाल नहीं किया गया है, लेकिन दंत कांति का इफ़ेक्ट और भी ज़्यादा देखा गया है। तो इसके लिए हमने थोड़ा सा अपनी उंगली में दंत कांति पेस्ट ले लिया है और इसमें हम डालेंगे ये कपूर का चूर्ण। ये दोस्तों ज़्यादा है लेकिन मेरे हाथ में पकड़ में अच्छे से आ नहीं रहा है, इसलिए मैं बार-बार डाल रही हूँ। दोस्तों इस तरह से आपको ले लेना है और अपनी pimples की जगह में, अपने daag dhabbe एक्ने की जगह में आप इसे लगा लेंगे और मोटा-मोटा पेस्ट आपको लगा लेना है। तो जहाँ पर भी आपके चेहरे पर pimples हैं, आप चाहे तो केवल वहाँ वहाँ लगा लें या फिर आप पूरे चेहरे पर फेस पैक की तरह इसे लगा सकते हैं। तो जिस तरह से आपने कभी मुल्तानी मिट्टी लगाया होगा, उस तरह से जो मुल्तानी मिट्टी सूख जाती है उसी तरह से ये भी 10 मिनट के अंदर सूख जाता है, लेकिन इसका इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा है और ये आपके pimples को सुखाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो इसे 10 मिनट तक आप लगा रहने दें और उसके बाद आपको हल्के गुनगुने पानी से इसे धो देना है दोस्तों। तो ये 10 मिनट तक आपको ऐसे ही चेहरे पर लगा रहने देना है या फिर आप केवल pimples पर ही इस नुस्खे को लगा सकते हैं। तो इस तरह से अपने चेहरे को रात को धोने के बाद आपको ये फेस पैक लगा लेना है और उसके बाद गुनगुने पानी से इसे आपको धो देना है दोस्तों। और धोने के बाद आपने जो पहले टोनर बनाया था आपको उसे अपने चेहरे पर लगा लेना है और उस टोनर को लगा लेने के बाद आपको सो जाना है दोस्तों। इस तरह से आप रुई की मदद से, किसी कॉटन की मदद से अपने चेहरे पर इस टोनर को लगा लेंगे। ये दोनों ही नुस्खे बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव हैं और आपको दो दिन में ही अपने पिंपल्स सूखते हुए दिखाई देंगे और आपके पिंपल्स एक हफ्ते के अंदर बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। इस तरह से आपको लगा रहने देना है और सुखा देना है और पूरी रात इसे लगाकर सुबह आप इसे धो सकते हैं, फेस वॉश से भी धो सकते हैं। ये बहुत अच्छा वर्क करता है दोस्तों।